बाबा जी की साजी नवाजी गुरु प्यारी साध संगत जी, राधा स्वामी जी। 10 SEPTEMBER 2023 दिन रविवार, मौजूदा सरकार बाबा जी ने तीसरी पातशाही श्री गुरु अमरदास जी महाराज की वाणी में से सत्संग फरमाया और सत्संग के वचन थे, हर की पूजा दुर्लभ है संतो, कहना कछु ना जाई। आपने सत्संग की शुरुआत मन और ग्रंथ शास्त्रों से की। जैसे मेंढक हर समय जल में स्नान करते रहने के बावजूद मुक्ति प्राप्त नहीं कर लेता, ऐसे ही बिना मन को शुद्ध किए तीर्थ स्नान व्यर्थ हैं। मन को वश में करने के लिए इसके स्वभाव को समझना आवश्यक है। यह लज्जत और नवीनता का आशिक है, यह पांच विकारों का दीवाना है, मुंह जोर और चंचल है। आपने मन को मुख रखकर सत्संग फरमाया। आइए हम भी आज का ये बड़ा ही रूहानियत से भरा सत्संग श्रवण करते हैं। सत्संग के वचन, हर की पूजा दुर्लभ है संतो, कहना कछु ना जाई। इस छोटे से शब्द में आप गुरमत के बारे में, गुरु नानक साहब के घर की तालीम और उपदेश के बारे में, संत महात्माओं के संदेश के बारे में बड़ी अच्छी तरह हर पहलू से खोलकर समझा रहे हैं। आप फरमाते हैं कि हम दुनिया के जीव हमेशा किसी ना किसी के मोह या प्यार में फंसे रहते हैं, किसी की भक्ति और पूजा करते रहते हैं। कोई बेटे बेटियों के प्यार में फंसा हुआ है, कोई कौमों मजहबों मुल्कों की भक्ति करता है, तो कोई धन दौलत की पूजा करता है। अब देखें तो पूजा शब्द संस्कृत के पूज धातु से बना है, जिसका अर्थ है फल की प्राप्ति या परमार्थ में सिद्धि के लिए किसी ऊंची पूजने के योग्य हस्ती शक्ति की सेवा या आराधना करना। आत्मा के अपने मूल की ओर स्वाभाविक खिंचाव के कारण सभी लोग पूजा करना चाहते हैं, पर आम लोगों को असली पूजा का ज्ञान नहीं है। यही बाबा जी ने आज फरमाया कि भक्ति और पूजा करनी किसकी है। जिसकी कोई पूजा करता है उसी का रूप हो जाता है। इसलिए धातु, वनस्पति, पक्षी, पशु, संसार में से कोई वस्तु हमारी पूजा या आराधना के योग्य नहीं है। चेतन जीव का जड़ वस्तु की भक्ति करना तो सबसे निकृष्ट पूजा है, क्योंकि जैसा सेवे तैसा होवे। देवी देवता भी कर्मों का फल समाप्त होने पर 84 में वापस आते हैं, इसलिए वे हमारी पूजा के योग्य नहीं हैं। सारा संसार नाशवान है, केवल वह सत्य, अमर, अनाद, अविनाशी परमात्मा ही हमारी पूजा का वास्तविक आधार हो सकता है।
संसारिक उपलब्धियां, धन दौलत, मान बढ़ाई आदि प्राप्त करने के लालच से की गई पूजा या दुखों, मुसीबतों, हानियों आदि भय के साथ की गई पूजा झूठी और कच्ची है। मालिक की रजा मानते हुए मालिक की पूजा करना ही सच्ची पूजा है। मालिक की सच्ची और कल्याणकारी पूजा सच्चे हृदय द्वारा ही की जा सकती है। जिस परमेश्वर की पूजा करनी है वह परमेश्वर पूजा करने वाली आत्मा और पूजा का साधन सच्चा नाम प्रत्येक व्यक्ति के अपने शरीर के अंदर है। बाहर परमेश्वर का प्रत्यक्ष रूप और सतगुर की सच्ची पूजा का सच्चा आधार है और सतगुर की बताई हुई युक्ति के अनुसार विनम्र भाव द्वारा की गई नाम की कमाई परमेश्वर का मिलाप कर सकने वाली सच्ची पूजा है। अब मन की बात करें तो मन हमें बाहरमुखी पूजा में फंसा के रखता है। मन को छोटा काल कहा गया है। मन काल का एजेंट बनकर प्रत्येक जीव के अंदर बैठा हुआ है। हमारे मन आत्मा की गांठ बंधी हुई है। चाहिए तो यह था कि मन आत्मा के वश में होता और इंद्रियां मन के वश में, परंतु हमारी वर्तमान दशा में मन इंद्रियों के वश में है और आत्मा मन के वश में है। मन अमरवेल की भांति आत्मा से शक्ति लेकर इसी को हानि पहुंचाता है। जय आत्मा को खींचकर जबरदस्ती इससे मन चाहे कर्म करवाता है। काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार इसके भयंकर हथियार हैं। जीव को इंद्रियों के भोगों, माया तथा आवागमन के बंधनों में कैद करके परमेश्वर से दूर रखना इसका मुख्य कार्य है। अगर जीव के हृदय में परमेश्वर प्राप्ति की इच्छा उत्पन्न होती है तो मन इसको कर्मकांड आदि में फंसाकर कुमार्ग पर डाल देता है तथा उसको परमेश्वर की सच्ची भक्ति की ओर जाने ही नहीं देता। मन ही जीव का सबसे बड़ा दुश्मन है तथा मन को जीतना जगत और इसके बनाने वाले को जीत लेना है। गुरु नानक साहब की वाणी में आता है, मन जीते जग जीत। यही कारण है कि गुरु साहबानों ने जीवों को बार बार मन के खतरों तथा चरित्रों से सावधान किया है। गुरु नानक साहब फरमाते हैं कि मन रूपी दुष्ट को वश में करने की युक्ति केवल पूरे सतगुरु के पास जाकर साध संगत में ही मिल सकती है। मन को वश में करने के लिए इसके स्वभाव को समझना आवश्यक है। यह लज्जत और नवीनता का आशिक है। यह पांच विकारों का दीवाना है, मुंहजोर और चंचल है तथा इसकी वृत्ति नीचे तथा बाहर की ओर हो चुकी है। हठ कर्मों आदि के साथ यह आर्जी तौर पर दब जाता है, पर मौका मिलने पर और अधिक शक्ति से उछलता है तथा जीव की मिट्टी पलीत कर देता है। गुरु साहब फरमाते हैं कि मन रूपी हाथी को काबू करने का दारू या अंकुश गुर शब्द है जो परमेश्वर ने प्रत्येक जीव के अंदर रखा हुआ है। शब्द या नाम 9 द्वारों से ऊपर 10वीं गली में बरस रहा है। यह वह महारस या अमृत है जिसे पीकर मन तृप्त हो जाता है और बाहरमुखी के स्थान पर अंतर्मुखी हो जाता है। शब्द या नाम के आसरे यह अपने ठिकाने ब्रह्मा या त्रिकुटी में वापस पहुंच जाता है। मन आत्मा की गांठ खुल जाती है। जीव मन माया की हर प्रकार की मैलों से साफ होकर निज घर सचखंड वापस जाने में समर्थ हो जाता है। संसार के बहुत से लोग वेद शास्त्र, धार्मिक ग्रंथ पोथियों के पढ़ने पढ़ाने को ही सच्ची भक्ति समझते हैं। गुरु साहब फरमाते हैं कि केवल इन धर्म ग्रंथों के पढ़ने से ही मुक्ति प्राप्त नहीं हो सकती। अगर पढ़े हुए पर अमल करें, वेद शास्त्रों और ग्रंथों में प्राप्त महात्मा की शिक्षा के अनुसार सतगुरु के बताए मार्ग पर चलें, अपने अंदर परमेश्वर की खोज करें, साध संगत में रहते हुए नाम या शब्द की कमाई करें, मन तथा विषय विकारों को मारकर मालिक की रज़ा में रहते हुए उनकी भक्ति करें तो ग्रंथ पोथियों का पाठ सार्थक हो सकता है और मुक्ति प्राप्ति का कारण बन सकता है। परंतु अगर वेदों शास्त्रों के वाचक ज्ञान में फंसकर वाद विवाद में ही उलझे रहें तो मन में अहंकार पैदा होने के सिवाय और कुछ भी प्राप्त नहीं होता। गुरु साहब कहते हैं कि शास्त्रों में बताए हुए सत्य के बारे में बहस करने में मुक्ति नहीं, इसको निजी अनुभव में बदलने में मुक्ति है। वेद शास्त्र हमारे साधन हैं, मंजिल या उद्देश्य नहीं है। ये तीनों गुणों की हद में है। चौथे पद में ले जाने वाला साधन शब्द या नाम की कमाई है। गुरु अमरदास जी कहते हैं, हर मंदिर ए शरीर है, ज्ञान रतन प्रगट होए, कि हमारा शरीर ही मालिक के रहने का असली हरि मंदिर है। जब भी मालिक से मिलने का ज्ञान या अनुभव होगा केवल इस शरीर में होगा। इसलिए महात्मा कहते हैं कि मालिक की भक्ति, मालिक की खोज केवल अपने शरीर के अंदर जाकर ही करनी है। किस तरह शरीर के अंदर जाकर मालिक की खोज या भक्ति करनी है, गुरु साहब आगे इशारा करते हैं। संतो गुरमुख पूरा पाई, नामो पूज कराई। गुरु साहब इतने ऊंचे हैं, निर्मल हैं, परमात्मा का स्वरूप हैं। परमात्मा में और आप में कोई भिन्न भेद नहीं है। हम दुनिया के जीव इस माया के कीड़े हैं। मैं कई बार सोचता हूं कि आप इतने ऊंचे, पवित्र और निर्मल होकर हमें संतों क्यों कहते हैं? गुरु साहब हमें अपनी वाणी में भाई क्यों कहते हैं, प्यारे क्यों लिखते हैं? आप हमें समझाते हैं कि अपने मन में नम्रता और आजिज़ी पैदा करनी चाहिए, प्यार पैदा करना चाहिए और हमारी ज़ुबान कभी कठोर नहीं होनी चाहिए। आप देखें कि सब इंसान एक परमात्मा के बनाए हुए हैं और सबके अंदर वह एक परमात्मा बैठा हुआ है, इसलिए वे सब एक जैसे हैं। फिर भी हम एक दूसरे को नफ़रत की नज़र में देखते हैं और नफ़रत से बुलाते हैं। हम कहते हैं कि यह मेरा नौकर है, यह मेरे अधीन काम करता है, ये निम्न जाति का है, मैं ऊंची जाति का हूँ, यह मेरा काम करने वाला है, मैं जो चाहूँ इसको कह लूँ। गुरु साहब समझाते हैं कि अपने मन में नम्रता पैदा करो, आजिज़ी पैदा करो। जब आपकी वाणी पढ़ते हैं तो पता चलता है कि आप कहीं अपने आप को सेवक कहते हैं, कहीं अपने आप को दासों का दास कहते हैं, कहीं अपने आप को लाला गोला कहकर याद करते हैं, नीच करमा कहकर बयान करते हैं। हमें दुनिया के चार आदमी हाथ जोड़ना शुरू कर दें, हमारा ज़मीन पर सीधे चलना मुश्किल हो जाता है। गुरु साहब समझते हैं कि सबको प्यार की नज़र से देखना चाहिए, नम्रता से बुलाना चाहिए, मन में आजिज़ी पैदा करनी चाहिए। जितनी मन में नम्रता और आजिज़ी होगी उतना हमारा ख्याल परमात्मा की भक्ति की ओर जाएगा। इसलिए आप हमें कहीं संतों कह देते हैं, कहीं भाई कह देते हैं, ताकि हम आपकी मीठी जुबान से, प्यार के लहजे से कुछ सीख सकें। फिर आप देखें कि हम पंजाब की धरती को गुरुओं की धरती कहते हैं। हम इसकी मिट्टी को चूमते हैं क्योंकि इसने गुरु साहबान के चरणों को छुआ है, इसको उनके चरण चूमने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। लेकिन आज हमने इसकी क्या हालत कर ली है। भाई भाई के खून का प्यासा हो रहा है, मजहब मजहब के गले काटने की स्कीमें बना रहा है। जब सबको उस एक परमात्मा ने पैदा किया है और वही परमात्मा हर एक के अंदर बैठा हुआ है, तो फिर भी अगर कोई किसी का खून करता है वह परमात्मा का खून करता है। अगर कोई किसी से नफ़रत करता है तो वह परमात्मा से नफ़रत करता है। आप कहते हैं कि मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि गुरु साहबान के उपदेश पर चलना तो क्या, हमने कभी उनके उपदेश सही अर्थों में समझना भी शुरू नहीं किया। हमें उनके उपदेश को सही अर्थों में समझना चाहिए और उस ऊंचे और निर्मल उपदेश से पूरा पूरा फ़ायदा उठाना चाहिए। आप समझाते हैं कि हम सब दुनिया के जीव अपनी अपनी अकल के मुताबिक हजारों युक्तियों और तरीकों से प्रभु को ढूंढने की कोशिश करते हैं, जप तप करते हैं, पूजा पाठ करते हैं।
दान पुण्य करते हैं, घर बार छोड़कर जंगलों पहाड़ों में छिपकर बैठ जाते हैं, सरोवरों पर जाकर, तीर्थों पर जाकर स्नान करते हैं, महात्माओं के ग्रंथ पोथियों को दिन रात पढ़ते हैं, उनकी खड़ाओं को, उनकी समाधियों पर दिन रात माथा टेकते हैं। अपनी अपनी अकल के मुताबिक हम परमात्मा से मिलने के तरीके और उपाय अपनाते हैं। गुरु साहब समझाते हैं कि भाई, मालिक की भक्ति करने का, मालिक की पूजा करने का, मालिक से मिलने का केवल एक ही तरीका है। वह कौन सा तरीका है? संतो गुरमुख पूरा पाई, नामो पूज कराई। कि तुम्हें कोई मालिक का भक्त, मालिक का प्यारा मिल जाए जो तुम्हें नाम की कमाई करने का साधन बता दे, तुम उसके कहने के मुताबिक नाम की कमाई करो तो तुम मालिक की भक्ति, मालिक की पूजा कर सकते हो। तब तुम वापस जाकर मालिक से मिलाप कर सकते हो। गुरु अमरदास जी की वाणी में दूसरी जगह समझाते हैं, सच्चे शब्द सच्ची पत होई, बिन नामे मुक्त ना पावे कोई, बिन सतगुर को नाव ना पाए, प्रभ ऐसी बनत बनाई है। उस परमात्मा ने अपने साथ मिलने का यह कुदरती साधन या तरीका बनाया हुआ है कि वह जब भी मिलता है शब्द या नाम की कमाई द्वारा ही मिलता है। और जब भी शब्द या नाम की कमाई करने के साधन का पता चलता है, संतों, महात्माओं, मालिक के भक्तों और प्यारों से ही पता चलता है। गुरु नानक साहब कहते हैं, बाबा जग फाथा महाजाल, गुर प्रसादी उबरे सच्चा नाम समाल। के सारा संसार बुरी तरह से काल के जाल में फंसा हुआ है। सिर्फ वे लोग ही इस भवसागर से पार हो सकते हैं जो गुरुमुखों की शरण में जाकर अपने लिव अंदर सच्चे शब्द से जोड़ लेते हैं, सच्चे नाम से जोड़ लेते हैं। स्वामी जी महाराज कहते हैं, नाम गुर का संभाले चल, यही है दाम गठ बंदना। के गुरुमुखों के पास जाकर सच्चे नाम की कमाई करो, यही वह चीज़ है जिसको पल्ले बांधकर अपने साथ ले जा सकते हो। आगे गुरु साहब खोलकर समझाएंगे कि उस नाम की कमाई के बिना और कोई उपाय या तरीका नहीं है जिसके द्वारा हम मालिक की भक्ति कर सकें, मालिक से मिलाप कर सकें। मन में ख्याल आता है कि महात्मा नाम किसको कहते हैं। हमने अपने अपने प्यार में आकर परमात्मा के हजारों अनेकों नाम रखे हुए हैं। अल्लाह, वाहेगुरु, हरि ओम, राधा स्वामी, परमेश्वर, परमात्मा वगैरह। लेकिन उस परमात्मा का तो कोई नाम ही नहीं है। परमात्मा तो अनामी है। यह नाम इसलिए रखे हैं कि जब भी हम किसी को बुलाते हैं, मुखातिब करते हैं, तो उसका नाम लेकर करते हैं। जिसका नाम लेकर पुकारें वह झट हमारी ओर ध्यान देता है, हमारी ओर देखता है। इसी तरह जिस तरीके या साधन से हमें परमात्मा का ध्यान अपनी ओर खींचना है, परमात्मा की दया, मेहर, रहमत हासिल करनी है, उस साधन या तरीके को गुरु साहब ने और दूसरे संतों महात्माओं ने नाम की कमाई करना कहा है। गुरु नानक साहब इशारा करते हैं, राम नाम मन बेद्या अवर की करी विचार, कि उस मालिक के नाम की कमाई करने से हमारा मन विंद जाएगा, काबू आ जाएगा, अपने ठिकाने पर पहुंच जाएगा। लेकिन उस परमात्मा का नाम क्या है? तो आप बताते हैं, शब्द सुरत सुख उपजे प्रभ रातो सुख सार। के नाम से मतलब है सुरत शब्द का अभ्यास करना। सुरत शब्द का अभ्यास करके जब मालिक की भक्ति, मालिक के प्यार के रंग में रंगे जाएंगे, हमारा देह के दुखों से छुटकारा हो जाएगा। हम अपने असली घर पहुंचकर हमेशा के लिए सुख और शांति हासिल कर लेंगे। उसको नाम की कमाई करना कह लें, शब्द का अभ्यास करना कह लें, शब्द की कमाई कह लें, एक ही चीज़ है। इसलिए आप समझाते हैं कि जब तक गुरमुखों के पास जाकर नाम की कमाई नहीं करते, हम अपनी भक्ति में कभी कामयाब नहीं हो सकते। जिस नाम की तरफ महात्मा इशारा करते हैं वह नाम कैसा है? खोजत खोजत खोजिया नाम में बिन कूर। कि हम दुनिया के अंदर बड़ी खोज करके इस नुक्ते पर पहुँचे हैं कि उस मालिक के नाम के बिना सब कूड़ है, सबको नाश हो जाना है, सबको फना हो जाना है। हमें उस नाम की ज़रूरत है जिसे कभी नाश नहीं होना। कबीर साहब कहते हैं, जै संसार कागद की पुड़िया बूंद पड़े घुल जाना है, कहत कबीर सुनो भाई साधो सतगुर नाम ठिकाना है। जिस तरह कागज़ की पुड़िया पर पानी पड़ जाए कागज़ गल जाता है, इसी तरह शरीर को अग्नि के सुपुर्द होकर जल जाना है, मिट्टी के सुपुर्द होकर गल जाना है। कबीर साहब समझाते हैं कि अगर आप देह में बैठकर नाम की कमाई नहीं करोगे तो आखिर मौत के वक्त पछताना पड़ेगा। यूं ही आपने कीमती वक्त को फजूल की बातों में फंसकर बर्बाद कर दिया। स्वामी जी महाराज लिखते हैं, गुर कहें खोल कर भाई, लग शब्द अनाहद जाई, बिन शब्द उपाव ना दूजा, काया का छूटे ना कूजा। के शब्द या नाम की कमाई के बिना कोई उपाय या तरीका नहीं जिससे हम देह के बंधनों से छुटकारा हासिल कर सकें। बाकी जो भी साधन या तरीके हैं उनका फल ज़रूर मिलता है। क्या फल मिलेगा? सेठ शाहूकार राजा महाराजा बन जाएंगे, कौमों मजहबों मुल्कों की हुकूमत हासिल कर लेंगे, जहाँ बैकुंठों स्वर्गों तक चले जाएंगे, लेकिन फिर वापस जहाँ 84 के चक्कर में आना पड़ेगा। लेकिन अगर नाम की कमाई करते हैं तो हमारा देह के बंधनों से हमेशा के लिए छुटकारा हो जाता है। इसलिए हर एक महात्मा हमारे अंदर शब्द या नाम की कमाई करने का शौक़ पैदा करते हैं।
हर बिन सब कुछ मैला संतो क्या हो पूज चढ़ाई। शुरू में आप समझा कर आए हैं कि मालिक की भक्ति की महिमा का तो कोई कभी बयान ही नहीं किया जा सकता। अब आप समझाते हैं कि क्यों हमें मालिक की भक्ति करनी है। आप फरमाते हैं कि उस मालिक के बिना जय जो भी रचना रचना की शक्लें या पदार्थ हम आँखों से देखते हैं सब मैल हैं, कूड़ हैं, इन्हें नाश हो जाना है, फना हो जाना है। गुरु नानक साहब कहते हैं, मात पिता माया देश रोगी, रोगी कुटुंब संजोगी। कि माता पिता ने भी, रिश्तेदारों ने भी, दुनिया की धन दौलत ने भी हमारा साथ छोड़ देना है। और तो और यह जो हमारा शरीर है, जिसके कारण ही हमारा दुनिया से हर तरह का संबंध है, गुरु साहब कहते हैं कि इसने भी हमारा साथ छोड़ देना है। फिर आखिर में कहते हैं, रोगी सगल संसारा, कि यह दुनिया रोगी है, इसकी सब चीज़ों को नाश हो जाना है। एक ही परमात्मा है, परमेश्वर है, जो कभी नाश नहीं होता, कभी फना नहीं होता। जपजी साहब की पहली पौड़ी में गुरु नानक साहब इस नुक्ते को स्पष्ट करते हैं, आद सच जुगाद सच है भी सच, नानक होसी भी सच। खोज करते करते हमारे अनुभव में एक ऐसी चीज़ आई है जो आद जुगाद से सच चली आ रही है, जो सतयुग में भी थी, त्रेता और द्वापर में भी थी, अब भी है और जिसे आगे भी हमेशा रहना है, जिसे कभी नाश नहीं होना। वह क्या है? वह एक परमात्मा है, एक परमेश्वर है। उसके सिवाय जो कुछ आँखों से देखते हैं उस सब को हमारा साथ छोड़ देना है, सबको नाश, सबको फना हो जाना है। आसा की वार में हम पढ़ते हैं, कूड़ कूड़े नेह लगा विसरिया करतार, किस नाल कीचै दोस्ती सब जग चलन हार। कि यह जो हमारा शरीर है यह कूड़ है, किसी को 50-60 साल के लिए मिला है, किसी को 80-90 साल के लिए मिला है, किसी को इसे अग्नि के सुपुर्द करके चले जाना है, किसी को मिट्टी के सुपुर्द करके चले जाना है। गुरु साहब कहते हैं कि यह शरीर भी कूड़ है, इस शरीर में बैठकर जिस रचना से मोह या प्यार करते हैं वह भी कूड़ है, उसे भी नाश हो जाना है। इसलिए जो कुछ भी हम इस दुनिया के अंदर देखते हैं, इसमें से कोई भी चीज़ हमारी भक्ति, प्यार, मोहब्बत या दोस्ती के काबिल नहीं है, सिवाय एक परमात्मा के, जिसे कभी नाश नहीं होना। हम जिसकी भी भक्ति करेंगे उसी का रूप हो जाएंगे। अगर उस मालिक की भक्ति करते हैं उसका ही रूप हो जाते हैं। गुरु अर्जन साहब कहते हैं, निश्चल एक आप अविनाशी, सो निश्चल जो तिसे ते आएदा। कि वह परमात्मा निश्चल है, वह कभी मरण जन्म के दुखों में नहीं आता। जो उस मालिक की पूजा करते हैं, उसकी भक्ति करते हैं, उससे प्यार करते हैं, वे भी निश्चल हो जाते हैं। उनका भी मरण जन्म के दुखों से छुटकारा हो जाता है। इसलिए गुरु साहब प्यार से समझाते हैं कि इस रचना की कोई चीज़ तुम्हारी भक्ति या प्यार के काबिल नहीं। सबके साथ लेन देन का संबंध है, गर्जों का प्यार है। हमें हर चीज़ को यहीं छोड़कर चले जाना है। सिर्फ एक मालिक है जो अपना है, अपना बन सकता है, जिसको अपना बनाना चाहिए। हर साचे भावे सा पूजा होवे, भाना मन वसाई। अब गुरु साहब समझाते हैं, हर साचे भावे सा पूजा होवे, कि भाई उस परमात्मा को भाएगा, उसको मंजूर होगा, तभी तू उस परमात्मा की भक्ति कर सकेगा। जब तक मालिक की बख्शिश नहीं होती, मालिक की पूजा नहीं हो सकती, हम मालिक की भक्ति नहीं कर सकते, मालिक से मिलाप नहीं कर सकते। हम दुनिया के जीव अंधे हैं, वह परमात्मा आँखों वाला है। आप जानते हैं कि अंधे की क्या ताकत है कि वह आँखों वाले को पकड़ सके। जब तक आँखों वाला अंधे को आवाज़ देकर अपने नज़दीक ना बुलाए, जहाँ बेचारे की उंगली पकड़कर उसको अंधेरे से बाहर ना निकाले। इस माया के जाल में बेटे बेटियों के मोह में फंसकर, मजहबों मुल्कों के झगड़ों में फंसकर, शराबों कबाबों की लज्जतों में फंसकर, धन दौलत की भटकन में फंसकर हम बिल्कुल अंधे हो चुके हैं, बहरे हो चुके हैं। मालिक की भक्ति की तरफ किसी का ध्यान ही नहीं जाता। हम इंद्रियों के भोगों में इतने फंसे हुए हैं कि और तो और अपनी मौत को भी भूले बैठे हैं। रोज देख रहे हैं कि हमारे साथी हमारा साथ छोड़े जा रहे हैं, खुद साथ होकर उनको शमशान भूमि तक छोड़कर आते हैं और आंखों से देखते हैं कि जिन शक्लों और पदार्थों को वो अपना अपना कहते थे, उनमें से किसी चीज़ ने उनका साथ नहीं दिया। लेकिन फिर भी मन में यह ख्याल आता है कि यह बड़ा बदकिस्मत था जो इनको साथ नहीं ले जा सका, मैं ज़रूर इनको इकट्ठा करके अपने साथ ले जाऊंगा। इसलिए गुरु साहब प्यार से समझाते हैं कि जहाँ से किसी चीज़ को तुम्हारे साथ नहीं जाना, जो असल में अपनी दौलत है उसको कोई अपनी बनाने की कोशिश नहीं करता। जिन चीज़ों को यहीं छोड़ जाना है उनके लिए सब दिन रात भटकते फिरते हैं। आप कहते हैं मालिक ही दया मेहर करे तो कहीं जन्म जन्म के सोए हुए हम जागते हैं। फिर होश आता है कि परमात्मा ने हमें इंसान का जामा बख्शा किस लिए था और हम किस ओर अपने मन को लगाए बैठे हैं। यह जन्म हमें बार बार नहीं मिलेगा। वह मालिक ही बुद्धि दे, अकल दे, समत दे, तभी मन थोड़ा बहुत उसकी भक्ति की ओर लगता है। इसलिए आप कहते हैं हर साचे भावे सा पूजा होवे।
उसको मंजूर होगा, उसको भाएगा, तब ही हम मालिक की भक्ति कर सकेंगे। पूजा करे सब लोक संतो, मन मुख थाए न पाए। पिछली 4-5 तुकों में गुरु नानक साहब के घर के सारे उपदेश को बड़ी अच्छी तरह से खोलकर समझाया गया है कि उस परमात्मा की भक्ति करनी चाहिए और जब भी भक्ति कर सकेंगे मालिक के भक्तों प्यारों के ज़रिए, नाम की कमाई के ज़रिए कर सकेंगे। आपने समझाया है कि मालिक की भक्ति इसलिए करनी है कि दुनिया को नाश हो जाना है, फना हो जाना है, वह परमात्मा कभी नाश या फना नहीं हो सकता। यह भी समझाया है कि परमात्मा की भक्ति तभी करेंगे जब परमात्मा खुद दया मेहर या बख्शिश करके हमें अपनी भक्ति में लगा लेगा। और किस तरह भक्ति करनी है, इसके भाणे में उसके हुक्म में रहकर भक्ति करनी है। दुनिया की धन दौलत के जरिए हम मालिक को नहीं खरीद सकते। अगर हम मालिक की भक्ति में सफल होना चाहते हैं तो अपने आप को बिना शर्त परमात्मा के सुपुर्द कर देना होगा। गुरु साहब उस कर्म कांड का बाहरमुखी साधनों का जिक्र करते हैं कि आमतौर पर हम दुनिया के जीव मालिक से मिलने के लिए भक्ति करते हैं। आप इशारा करते हैं, पूजा करे सब लोक संतो, मन मुख थाए ना पाए, के मालिक की भक्ति तो सब दुनिया के जीव अपनी अपनी अकल के मुताबिक करने में लगे हुए हैं, क्योंकि आत्मा की कशिश या खींच अपने असल की तरफ जरूर जोर मारती है। उसमें बंधे हुए हम दिन रात मालिक को ढूंढने में लगे हुए हैं। किसी महात्मा के सत्संग में चले जाओ, कितनी रौनक होती है। मंदिरों, मस्जिदों, गुरुद्वारों में चले जाओ, कितनी संगत जमा होती है। तीर्थों पर लोग किस तरह लाखों की गिनती में स्नान करते हैं, क्योंकि हर एक के अंदर मालिक से मिलाप करने की कशिश है। गुरु साहब कहते हैं कि दुनिया बेचारी मालिक से मिलने के लिए कोशिश करने में तो जरूर लगी हुई है, लेकिन मन मुख थाए ना पाए कि लोग मन के पीछे लगकर मालिक की भक्ति करते हैं, इसलिए वे बेचारे अपनी भक्ति में कभी कामयाब नहीं हो सकते। मन क्या करता है, बाहर मुखी कर देता है, कर्म कांड में लगा देता है, क्रियाकलाप हठ कर्मों में लगा देता है। इसलिए आप कहते हैं कि अगर तुम बाहरमुखी साधनों के जरिए मन के अधीन होकर मालिक की खोज करोगे तो कभी अपनी तलाश में कामयाब नहीं हो सकोगे। शब्द मरे मन निर्मल संतो, ए पूजा थाए पाए। जब शब्द की कमाई करोगे, नाम की कमाई करोगे, यह परमात्मा की भक्ति है, यही भक्ति तुम्हें तुम्हारे ठिकाने पर पहुंचाएगी। आप कहते हैं कि जो भक्ति परमात्मा को मंजूर है, जिस भक्ति को हमें हमारे ठिकाने पर पहुंचाना है, वह केवल शब्द की कमाई है, नाम की कमाई है। महात्मा दूसरे साधनों और तरीकों की निंदा नहीं करते। उन्हें रुपए को 16 आने कहना पड़ता है, उन्हें ठीक को ठीक कहना पड़ता है। आप देखें, जब डॉक्टर किसी का ऑपरेशन करता है, चीरा देता है, तो वह बीमार के रोने की तरफ ध्यान नहीं देता, वह उसकी भलाई का ख्याल करता है। उसको कई बार तेज चाकू भी इस्तेमाल करना पड़ता है, खुरच खुरच कर पीप को बाहर निकालना पड़ता है ताकि थोड़ी सी पीप भी अंदर ना रह जाए जो जख्म को आराम ना आने दे। महात्मा नहीं चाहते कि हम किसी वहम में फंस जाएं, भ्रम में फंस जाएं और इतनी मुश्किलों से हासिल किया जाए इंसान का जामा फजूल ही मिट्टी के मोल खोकर बैठ जाएं। आप देखें, अगर जख्म हो जाए तो मरहम के बजाय कई बार चाकू की ही ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि मरहम नहीं चाकू भी जख्म को ठीक करता है। इसलिए गुरु साहब अच्छी तरह से हमारे मन को वहमों और भ्रमों से निकालना चाहते हैं। कहीं नाम की कमाई छोड़कर बाहरमुखी साधनों में ना फंस जाएं, खड़ाओं से, चारपाइयों से, सरोवरों या ईंटों पत्थरों से ना बंध जाएं। गुरु साहब हमें बार बार इस नुक्ते पर लाना चाहते हैं कि जो कुछ मिलेगा वह केवल शब्द की कमाई से मिलेगा, नाम की कमाई से मिलेगा। पवित्र पावन से जन साचे एक शब्द लिव लाई। आप फरमाते हैं कि जिन भाग्यशाली जीवों ने मालक की दया मेहर या बख्शिश के जरिए सारी रचना से मोह या प्यार निकालकर शब्द से ख्याल जोड़ लिया, जो चलते फिरते उठते बैठते शब्द या नाम से जुड़े रहते हैं, वह खुद भी पवित्र हो जाते हैं। हमारे मन को भी उसी शब्द के साथ जोड़कर हमें भी पवित्र कर लेते हैं। आप देखते हैं कि छुरी पर कितना भी जंग क्यों ना लगा हो, उसे सान पर रगड़ना शुरू कर दें, सारा जंग उतर जाएगा, छुरी अंदर से साफ सुथरी होकर निकल आएगी। इसी तरह हम साकत भाव मनमुख पुरुषों के कितने ही खोटे पाप और कर्म क्यों ना हों, नाम की कमाई सब कर्मों का सिलसिला ख़त्म करके हमारी आत्मा को निर्मल और पवित्र बना देती है। गुरु साहब कहते हैं, मुक्ते सेवे मुक्ता होवे, हौमे ममता शब्दे खोवे। के जो खुद मुक्ति हासिल कर लेते हैं वे हमारे ख्याल को भी शब्द या नाम से जोड़कर हमारे अंदर से भी हौमे और ममता को दूर कर देते हैं और हमें भी मुक्ति हासिल करने के काबिल बना देते हैं। बिन नामे होर पूज ना होवी, भरम भूली लोकाई। इससे ज़्यादा गुरु नानक साहब के घर के उपदेश को किस तरह खोलकर समझ सकते हैं। आप फरमाते हैं कि अच्छी तरह इस चीज़ को मन में बिठा लो कि उस नाम की कमाई के बिना कोई मालिक की भक्ति नहीं है, पूजा नहीं है। आप सोचें, अगर नाम की कमाई ही मालिक की एक सच्ची भक्ति और पूजा है तो हमें सरोवरों में स्नान करने से क्या फ़ायदा होगा? दिन रात महात्माओं की रचनाओं को पढ़ने का क्या फ़ायदा होगा? अगर सब कुछ शब्द या नाम की कमाई से ही मिलना है तो जब तक पूजा पाठ दान पुण्य करने का क्या फ़ायदा हुआ? गुरु नानक साहब की वाणी है, नाम विसार चले अनमार्ग अंतकाल पछताही। के भाई, नाम की कमाई करने का तरीका छोड़कर किसी भी रास्ते पर चलने की कोशिश करेगा तुझे आखिर मौत के वक्त पछताना पड़ेगा कि यूं ही वहमों भ्रमों में फंसकर अपने वक्त को बर्बाद कर दिया। क्यों पछताना पड़ेगा? बिन नामे धर ढोई नाही ता जम करे खुआरी। के शब्द या नाम की कमाई के बिना तुम मालिक के घर नहीं पहुंच सकोगे, जमदूतों के हाथों खराब होना पड़ेगा, मरण जन्म के दुखों में आना पड़ेगा। गुरमुख आप पछाणे संतो राम नाम लिव लाई। गुरु साहब ने दूसरी तुक में मालिक की भक्ति करने के लिए दो चीज़ें समझाई हैं। गुरमुख संतो गुरमुख पूरा पाई नामो पूज कराई। कि कोई मालिक का भक्त और प्यारा मिल जाए, कोई गुरमुख मिल जाए और नाम की कमाई करने का तरीका बता दे, तभी हम मालिक की भक्ति कर सकते हैं। पिछली तुकों में आप केवल शब्द या नाम की ही महिमा करते चले आ रहे हैं। अब समझा रहे हैं कि मेरा गुरमुखों से क्या मतलब है, किस किस्म के महात्मा की खोज करनी है, किस किस्म के महात्मा की संगत और सोहबत करनी है। आप फरमाते हैं, गुरमुख आप पछाणे संतो राम नाम लिव लाई। के गुरमुख वे सज्जन होते हैं जो राम नाम से प्यार करके अपने आप को पहचानने के काबिल बन जाते हैं। हम कब अपने आप को पहचानते हैं? जब मन और माया के दायरे से पार हो जाते हैं, जब हमारी आत्मा से सब गंदे गंदे गिलाफ उतर जाते हैं, जब रूह और मन की गांठ खुल जाती है, फिर हमें अपने आप का पता चलता है। आपने हमेशा अर्ज की कि आत्मा निर्मल है, पवित्र है, लेकिन मन का साथ लेने के कारण अति गंदी और मैली हो चुकी है। आप देखें, बादलों में पानी कितना साफ सुथरा होता है, जब बरसात बनकर ज़मीन पर आ जाए कितनी गंदगी इकट्ठी कर लेता है, गंदगी ही बन जाता है, उससे बदबू तक आती है। वह अपने आप को गंदगी ही समझना शुरू कर देता है। उस पानी को सूरज की तपश या गर्मी मिलनी शुरू हो जाए, वह भाप बनकर गंदगी को छोड़ देता है। उसको खुद ही होश आ जाता है कि गंदगी कोई और चीज़ है, मैं कोई और चीज़ हूँ। मैं यूं ही अपने आप को गंदगी समझे बैठा था। जब वह गंदगी से अलग हो जाता है, अपने आप को गंदगी से अलग समझना शुरू कर देता है, तब उसको अपने असल का पता चलता है कि मेरा असल तो आकाश के अंदर बादल है। फिर वह सीधा जाकर अपने असल में समा जाता है। आपे निर्मल पूज कराए, गुर शब्दी थाए पाए। गुरु साहब की बाणी में यह एक बहुत बड़ी खूबी है कि अगर एक तुक में कोई इशारा करते हैं तो दूसरी तुक उसको बिल्कुल स्पष्ट कर देती है। एक तुक में कोई सवाल उठता है, दूसरी तुक उसका जवाब दे देती है। पहले आपने समझाया था, हर साचे भावे सा पूजा होवे, कि उस मालिक को भाएगा, मंजूर होगा, तभी तुम मालिक की भक्ति कर सकोगे। अब समझाते हैं कि मालिक किस तरह हम पर दया मेहर बख्शिश करता है। तो आप फरमाते हैं, गुर शब्दी थाए पाई, कि जब परमात्मा हम पर दया मेहर बख्शिश करना चाहता है तो वह हमें गुरुमुखों से मिला देता है, संत महात्माओं की संगत और सोहबत में ले जाता है। वह हमारे ख्याल को शब्द या नाम के साथ जोड़ देता है। फिर हमारी आत्मा निर्मल हो जाती है, पवित्र हो जाती है, मालिक से मिलने के काबिल हो जाती है। गुरु अमरदास जी फरमाते हैं, आपे करता करे कराए, आपे शब्द गुर मन वसाए, कि जो कुछ करता है वह परमात्मा खुद करता है। जब हमें देह के बंधनों से छुड़ाना चाहता है, वह खुद ही गुरुमुखों के जरिए हमारे मन में शब्द बसा देता है, नाम बसा देता है। पूजा करे पर विद नहीं जाने, दूजे भाए मल्लाई। अब फिर समझाते हैं कि भक्ति हम सब दुनिया के जीव परमात्मा की करते हैं, क्योंकि आत्मा जरूर अपने असल की ओर जाने के लिए जोर मारती है, लेकिन दूजे भाए मल लाई, हमें मालिक की भक्ति करने का तरीका पता नहीं चलता। हम गलत रास्ते पर चलकर अधिक पापों का बोझ इकट्ठा करके बैठ जाते हैं। आप देखें, उस परमात्मा को खुश करने के लिए किस तरह हम जानवरों की कुर्बानी देते हैं। पहले इंसान की कुर्बानी भी दी जाती थी। मालिक को खुश करने के लिए लोगों की गर्दन पर छुरियां चलाना आसान है। मालिक के हुक्म और भाने में रहकर ज़िंदगी गुजारते हुए नाम की कमाई करनी पड़ती है। उसके बारे में आप फिर आगे इशारा करते हैं। गुरमुख होवे सो पूजा जाने, भाणा मन वसाई, भाणे ते सब सुख पावे, संतो अंतै नाम सखाई।
अब गुरु साहब इशारा करते हैं कि अगर तुम्हें परमात्मा की भक्ति करनी है तो गुरुमुखों की संगत करो, गुरुमुखों की सोहबत करो। गुरुमुख होवे सो पूजा जाने। उनको मालिक की भक्ति करने का असली तरीका पता है, साधन पता है। वे क्या समझाते हैं? भाना मन वसाई, के मालिक के भाने में रहकर मालिक की भक्ति करो, मालिक के ग्राहक बनकर नाम की कमाई करो। इसलिए आप फरमाते हैं कि मालिक की भक्ति करने के असली तरीके का पता केवल गुरुमुखों से, संतों महात्माओं से ही चल सकता है। जब हम उन गुरुमुखों के समझाने के मुताबिक मालिक की भक्ति करते हैं, हमें सब सुखों की प्राप्ति हो जाती है। मतलब यह कि हमारा ख्याल अंदर शब्द या नाम के साथ जुड़ जाता है, जिसके जरिए हम सब सुखों के दाता उस परमात्मा से सदा के लिए समा जाते हैं। अपना आप ना पछाणे संतो, कूड़ करे वडियाई, पाखंड कीने जम नहीं छोड़े, ले जासी पत गवाई। आप फरमाते हैं कि शायद हम अपने आप को भी थोड़ा बहुत धोखा दे दें, शायद दुनिया को भी थोड़ा बहुत धोखा दे दें, लेकिन उस मालिक को जो हम सबके अंदर बैठा हुआ है, जो हमारे एक एक कर्म को देख रहा है, उसको हम किस तरह धोखा दे सकते हैं। उसको ना गवाह की ज़रूरत पड़ती है, ना वकील, ना दलील की ज़रूरत पड़ती है। जो जो खोटी करतूतें हम दिन रात कर रहे हैं, वह अंदर बैठा सब कुछ देख रहा है। हमें उन सब कर्मों का फल भुगतना पड़ेगा। जब मौत का वक्त आता है तो जमदूत आ जाते हैं और कान से पकड़कर हमें धर्मराज के सामने पेश कर देते हैं। वहाँ हमारे कर्मों के मुताबिक, इच्छाओं तृष्णाओं के मुताबिक जहाँ वह ठीक समझता है वहाँ भेज देता है। एक देह की कैद से तो अभी तक छुटकारा नहीं हुआ था कि दूसरी देह रूपी कलबूत हमारी आत्मा के लिए पहले ही खड़ी मिल जाती है। उसमें जाते बाद में है, मौत पहले ही आंखों के आगे आकर नाचना शुरू कर देती है। जिसके रोज कचहरी से वारंट ही निकलते रहें, उसकी क्या इज्जत हो सकती है। जब हमें हर बार धर्मराय के पास जाना पड़ता है तो हमारी दुनिया में क्या इज्जत हो सकती है, मालिक के घर क्या इज्जत हो सकती है। इसलिए आप प्यार के साथ समझाते हैं कि अगर तुम मन के अधीन होकर बुरे कर्म करते रहोगे तो हमेशा के लिए काल के जाल में फंसे रहोगे, 84 के बंधनों में फंसे रहोगे। जिन अंतर शब्द आप पछाणे, गत मित तिन ही पाई। असली इज्जत कौन हासिल करते हैं? जिन अंतर शब्द आप पछाणे, कि जो लोग अपने अंदर जाकर अपने ख्याल को नौ द्वारों में से निकाल कर आँखों के पीछे लाकर शब्द या नाम के साथ जोड़ देते हैं, जो मन और माया के दायरे को पार करके अपने आप को पहचान लेते हैं, उनको सच्ची इज्जत हासिल हो जाती है, सच्ची शोभा मिल जाती है। ए मनुआ सुन समाध लगावे ज्योति जोत मिलाई। उस शब्द या नाम की कमाई करने का क्या फ़ायदा होता है? हमारी समाधि लग जाती है। इसका क्या फ़ायदा होता है? हमारा मन वापस अपने ठिकाने पर आ जाता है। आत्मा और मन की गांठ खुल जाती है। जब आत्मा मन के पंजे से आज़ाद हो जाती है तो जय भी अपने ठिकाने पर वापस पहुंच जाती है। उसका क्या लाभ होता है? ज्योति जोत मिलाई के बूंद समुंदर में जाकर समुंदर ही बन जाती है। आत्मा परमात्मा की भक्ति करके परमात्मा का रूप अख्तियार कर लेती है। हमारी आत्मा जो मालिक से बिछड़कर मन के अधीन होकर 84 के बंधनों में बंधी हुई दुख और मुसीबतें उठा रही थी, संतों महात्माओं की संगत में जाकर शब्द नाम की कमाई करके अपने आप को पहचानती हुई वापस अपने ठिकाने पर पहुंच जाती है और हमें सदा के लिए 84 के बंधनों से छुटकारा मिल जाता है। सुन सुन गुरमुख नाम वखाणे सतसंगत मिलाई। अब आप गुरमुखों की महिमा करते हैं कि वे खुद नाम की कमाई करते हैं और दुनिया में से भी शब्द या नाम का प्रचार करते हैं। वे किस तरह शब्द या नाम का प्रचार करते हैं? तो आप फरमाते हैं सत्संग के जरिए। सत्संग करने का मतलब ही यह है कि हमारे मन में शब्द या नाम की कमाई करने का शौक पैदा हो, मालिक से मिलने का प्रेम प्यार विरह और तड़प पैदा हो, हमें शब्द या नाम की कमाई करने के भेद का पता चले, तरीके का पता चले। गुरमुख गावे आप गवावे दर साचे शोभा पाई। गुरु साहब बतौर सवाल फरमाते हैं कि हमारे और मालिक के बीच रुकावट किस चीज़ की है। फिर आप ही बताते हैं कि अपने आप की रुकावट है, अपने आप का पर्दा या दीवार है। गुरु अमरदास जी एक और स्थान पर उपदेश देते हैं, आप वंझाए ता सब कुछ पाए, कि जब हम अपने अंदर से अपने आप को निकाल देंगे तो हम सब कुछ हासिल कर लेंगे। जय अपना आप क्या है, जय हौमै खुदी जय अहंकार है। गुरु अर्जन साहब उपदेश करते हैं, एक का संगत एक का ग्रह बसते मिल बात ना करते भाई, के रूह और मालिक इकट्ठे रहते हैं, दोनों का एक ही घर में निवास है, लेकिन फिर भी आपस में कभी मिलाप नहीं हुआ। ना कभी रूह ने मालिक के दर्शन किए, ना कभी सुहागन हुई। यह क्यों सुहागन ना हुई? गुरु अर्जन देव जी फरमाते हैं, अंतर अलख ना जाए लखिया विच पर्दा हौमे पाई।
वह मालिक तो हमारे अंदर ही है, लेकिन हमें नज़र नहीं आता, क्योंकि हमारे और मालिक के दरमियान हौमे का बड़ा ज़बरदस्त पर्दा लगा हुआ है। जब तक हम अपने रास्ते में से हौमे की रुकावट दूर नहीं करते, चाहे वह मालिक हमारी देह या शरीर के अंदर है, हमारा उससे कभी ख्याल नहीं जुड़ सकता। साची बाणी सच वखाणे, सच नाम लिव लाई। अब गुरु अमरदास जी गुरमुखों की अवस्था बयान करते हैं, जो अपने अंदर से हौमे निकाल देते हैं, मैं मेरी को मार देते हैं, अपने अंदर से अपने आप को निकाल देते हैं। उनका ख्याल चलते फिरते उठते बैठते शब्द या नाम के साथ हमेशा के लिए जुड़ जाता है। वे दुनिया में रहते हुए दुनिया की मैल से नहीं लिबड़ते। हमें दुनिया में किस तरह रहना चाहिए, फ़र्ज और ड्यूटी समझकर रहना चाहिए। मैं भंजन अत पाप निखंजन, मेरा प्रभ अंत सखाई। जब हमारी यह अवस्था हो जाएगी कि हम दिन रात उसके नाम में रंगे जाएंगे, तो इसका क्या फ़ायदा हासिल होगा? तो गुरु साहब फरमाते हैं कि फिर हमारे हर किस्म के डर दूर हो जाएंगे। हम अभी हमें कौन कौन से डर लगे रहते हैं? पहला डर मौत का है, जो सबको दिन रात लगा रहता है। पता नहीं किस समय मौत आ जानी है, किसके हाथों आ जानी है, पता नहीं जमदूत हमें किस तरह घसीटेंगे, आगे जाकर कौन कौन से दुख उठाने पड़ेंगे। यह डर हमेशा के लिए दूर हो जाता है। और क्या होता है, इस अवस्था को पाकर हमारे पाप हमेशा के लिए नष्ट हो जाते हैं। हमें कौन सी चीज़ बार बार देह की कैद में लेकर आती है? हमारे पाप लाते हैं, ख्वाहिशें और तृष्णाएं लाती हैं। जब शब्द या नाम की कमाई करने से सब कर्मों का, ख्वाहिशों, तृष्णाओं का हिसाब किताब खत्म हो जाता है, तो हमारी आत्मा निर्मल और पवित्र हो जाती है। फिर क्या होता है? मेरा प्रभ अंत सखाई, कि वह मालिक आखिर में हमारी सहायता करता है, हम पर दया मेहर करके हमें हमेशा के लिए अपने साथ मिला लेता है। आपके कहने का मतलब कि शब्द या नाम की कमाई करने से ना हमें मौत का डर रहता है, ना हमारे अंदर ख्वाहिशों और तृष्णाओं की ही पैदाइश होती है, बल्कि आत्मा निर्मल होकर वापस अपने असल के साथ मिल जाती है। सब कुछ आपे आप वरते, नानक नाम वड्याई। गुरु साहब सब कुछ समझाकर मालक की तरफ आते हैं। आप फरमाते हैं कि हमें जो कुछ भी मिलेगा मालक की दया और बख्शिश के जरिए ही मिलेगा।
वह मालिक कण कण पत्ते पत्ते में व्याप्त है। जो कुछ भी हो रहा है उसके हुक्म उसकी मौज से हो रहा है, लेकिन देह में बैठकर उस मालिक से मिलाप करने की, उसको कण कण में देखने की वडाई किसको मिलती है? नानक नाम वड्याई, के जय वड्याई उनको ही मिलती है जो दुनिया में रहते हुए, दुनिया के कामकाज करते हुए अपने ख्याल को शब्द से जोड़कर रखते हैं, नाम से जोड़कर रखते हैं। हम दुनिया में जो कुछ भी इकट्ठा कर रहे हैं उसे हमारे साथ नहीं जाना है, उसे हमारी सहायता और मदद नहीं करनी है। कौन सी चीज़ हमारे साथ जाती है, कौन सी चीज़ हमारी सहायता और मदद करती है? तो गुरु नानक साहब उपदेश करते हैं, बिन नामे को संग ना साथी मुक्ते नाम ध्यावणिया, के नाम के बिना ना किसी को हमारा साथ देना है, ना किसी को हमारी मदद करनी है। अगर मुक्ति हासिल करने का कोई साधन और तरीका है तो वह केवल शब्द या नाम की कमाई है। इसलिए हमें भी चाहिए कि हम गुरु साहब के संतों महात्माओं के अनुभव से फ़ायदा उठाकर अपने ख्याल को शब्द से जोड़ लें, ताकि हम भी उस मालिक से मिलने की सच्ची बड़ाई हासिल कर लें। राधा स्वामी जी।